हे गाइस, आज मैं सिखाने वाली हूँ makeup look for teenagers. Teenagers कैसे School के लिए रेडी होके जाएं या कॉलेज के लिए रेडी हों या कोई भी फंक्शन अटेंड करना है तो कैसे मेकअप करना चाहिए, वो सब मैं आज इस वीडियो में सिखाने वाली हूँ। साथ ही साथ कुछ टिप्स दूंगी कि कैसे आप अपनी स्किन को ग्लोइंग बना सकती हो एंड जो एग्जिस्टिंग पिंपल्स हैं उनको रिड्यूस कर सकते हो। सो मेक श्योर आप वीडियो को अच्छे से देखो एंड अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना। So let's begin. Now क्योंकि School में एज सच ज़्यादा मेकअप अलाउड होता नहीं है तो हम लोग स्किन केयर पे ज़्यादा फोकस करेंगे। तो जैसे ही आप उठते हो सुबह, I don't know 5 बजे उठते हो, 6 बजे उठते हो, जब भी उठो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना फेस वॉश करना है एंड ट्राई करो कोल्ड वाटर से कर सको, क्योंकि वो क्या करेगा, जो भी पफीनेस होती है उसको रिड्यूस करेगा। वरना आप नॉर्मली फेस वॉश करो एंड then एक आइस क्यूब अपने फेस पे लगा लो। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप आइस को एक क्लॉथ में लेकर उसको रब कर सकते हो। इससे क्या होगा, आपकी जितनी भी पफीनेस है वो चली जाएगी एंड ऑल्सो आइस स्किन को थोड़ा सा ग्लोई बनाने में हेल्प करती है एंड अगर आपको एक्ने होते हैं या पिंपल्स होते हैं तो उसको भी रिड्यूस करती है ना। उसके बाद आपको क्या करना चाहिए, आप एक रोज वाटर लो इस तरीके से। मैं यहाँ पे ये मायरा वेदा का रोज वाटर ले रही हूँ, आप कोई भी रोज वाटर ले सकते हो, सबसे ज़्यादा कॉमन गुलाबरी वाला है तो आप वो ले सकते हो। एंड इसमें इस तरीके से स्प्रे नोजल है तो मैं इसको स्प्रे करूंगी। रोज वाटर लगाने के बाद इसको थोड़ा सा आप ऐसे पैट पैट करो एंड then इसको थोड़ा सा सेटल होने दो। Now make sure आपका रोज वाटर कम्प्लीटली ड्राई ना हो, थोड़ा सा डैब करो एंड थोड़ा थोड़ा वेट वेट ये फील होगा। उस टाइम पे आपको लगाना है आपका मॉइस्चराइजर। मैं यहाँ पे ये पॉन्ड्स का मॉइस्चराइजर लगा रही हूँ। ये एक जेल बेस्ड फॉर्मूला है, ये देखो इतना ज़्यादा जेली जेली सा है। तो क्योंकि समर सीजन है ना, उसमें क्रीम बेस्ड फॉर्मूला काफ़ी ज़्यादा स्किन को स्वेटी बनाते हैं, इसलिए मैं यहाँ पे ये जेल बेस्ड यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद हम क्या करेंगे, हम लगाएंगे सनस्क्रीन। तो यहाँ पे मेरे पास सनस्क्रीन के लिए दो ऑप्शंस हैं। एक तो है ये डॉट एंड की की वाटरमेलन कूलिंग सनस्क्रीन, इसमें है SPF 50 and एक है ये यूनिकाया की टिंटेड सनस्क्रीन, इसमें भी SPF 50 है। मेक श्योर आप जो भी सनस्क्रीन लो वो SPF 40 से ऊपर ही हो, तो लाइक SPF 40, 50, 60, जितना हायर SPF होगा उतना बेटर रहेगा, क्योंकि वो सन से प्रोटेक्शन में हेल्प करती है। मैं यहाँ पे ये टिंटेड वाली यूज करके दिखाऊंगी कि इससे फेस किस तरीके से बेटर हो जाता है। मैं इस तरीके से फेस पे अप्लाई करती हूँ। सनस्क्रीन आपको face, neck and in fact अगर आप अपने हैंड्स पे भी लगा सकते हो तो हर जगह ही लगानी चाहिए, क्योंकि सारी ही स्किन इम्पॉर्टेंट होती है बॉडी की।
ये देखो, टिंटेड सनस्क्रीन का यही फायदा है, ये आपकी स्किन को ना थोड़ा सा एक्स्ट्रा बेटर दिखाती है बेसिकली, और ऐसा भी नहीं लगेगा कि आपने कुछ ऊपर से लगाया हुआ है, तो टीचर्स को भी कुछ पता नहीं चलेगा क्योंकि ये जस्ट सनस्क्रीन है। नाउ मैं बड़ी हूँ तो मेरे डार्क सर्कल्स हैं एंड लिप के अराउंड पिगमेंटेशन भी है, सो उसको मैं कंसील करने वाली हूँ कंसीलर से। आप बहुत यंग हो और आपकी स्किन भी अच्छी खासी होगी, डार्क सर्कल्स का इशू ऐसा सच होगा नहीं, तो आप ये वाला पार्ट स्किप कर सकते हो। बट स्टिल अगर आपको किसी फंक्शन में जाने के लिए आप ये मेकअप लर्न कर रहे हो कि कैसे एक टीनेजर मेकअप कर सकता है, तो कीप ऑन वॉचिंग, वरना ये वाला पार्ट स्किप कर देना। सो यहाँ पे मैं ये इनसाइट की कंसीलर पैलेट यूज कर रही हूँ एंड मैं ये वाला शेड यूज करूंगी और थोड़ा सा इस वाले को मिक्स कर लूंगी। ये पर्पल कलर करेक्टर है एंड दूसरा जस्ट नॉर्मल ब्राउन शेड। बहुत ही लाइटली मैंने डैब किया था, स्टिल काफी ज्यादा प्रोडक्ट निकल के आ जाता है। ये पैलेट बहुत अच्छी है इस मामले में। इसमें आप जरा सा भी डैब करोगे ना, लाइक बस टच करोगे तो भी काफी ही प्रोडक्ट आ जाता है। वैसे तो जब मैं फिंगर टिप से लगा रही थी मेरा कंसीलर ऑलरेडी ब्लेंड हो गया था। उसके बाद मैंने 30 सेकेंड्स वेट किया और अब एक बारी बस मुंह पे ना अच्छे से ब्रश घुमा रही हूँ सो that कहीं भी ऐसा ना लगे कि एक्स्ट्रा प्रोडक्ट लगा हुआ है। तो जैसे मैं आपको बता रही थी कि आप सनस्क्रीन तक रुक जाना, अगर आप स्कूल जाते हो तो टिंटेड सनस्क्रीन लगाई, उसके बाद आप क्या कर सकते हो, आप इस तरीके से कॉम्पैक्ट ले लेना। कॉम्पैक्ट काफ़ी ज़्यादा रीजनेबल प्राइस में मिल जाते हैं, सो एक कॉम्पैक्ट लेना। और ये भी आपको तब करने की ज़रूरत है क्योंकि जब समर सीजन हो, स्वेट बहुत आती है, विंटर सीजन में ये करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस इस तरीके से पाउडर लेना, ब्रश अगेन, एंड मैं इसमें ऐसे थोड़ा घुमा रही हूँ। आप चाहो तो इसके साथ ऐसे एक स्पंज आता है, वो भी यूज कर सकते हो। और पूरे फेस पे एक बारी अच्छे से बहुत ही लाइटली घुमा दो सो that थोड़ा सा पाउडर लग जाए फेस पे। जब आप इसको सनस्क्रीन के ऊपर लगाओगे ना तो ज़्यादा एज सच कुछ फेस पे दिखेगा भी नहीं, बट आपका फेस अच्छा लगेगा। Now moving forward, इसके बाद मैं यहाँ पे ये मस्कारा यूज़ कर रही हूँ। मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का, बट आप यूज़ कर सकते हो ब्लू हेवन का या कोई भी अंडर 100 अमेज़न पे आप मस्कारा सर्च करना, ब्लू हेवन का बहुत अच्छा रहता है, तो वो आप लगा सकते हो। And mascara as such lashes पे पता भी नहीं चलते कि हाँ कुछ लगाया हुआ है, बट ये लैशेस को थोड़ा सा एनहांस कर देते हैं। तो इस तरीके से विगल विगल करके मस्कारा लगा लेना लाइटली, ज़्यादा हैवी कोटिंग करने की ज़रूरत नहीं है वरना वो पता चल जाएगी। तो मैं लिपस्टिक के लिए यहाँ पे ये ब्राउन लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ, प्रीव्यू की है ये लिक्विड लिपस्टिक, शेड है कैरामल 12। और इसे मैं क्या करने वाली हूँ, ये आप भी कर सकते हो अगर आपके घर में टिंटेड लिप बाम नहीं है और आपको है कि थोड़ी सी लिपस्टिक लगानी है तो उसमें आप इस तरीके से लिपस्टिक लगाना। यहाँ पे ना ये तो ब्राउन है, ये पता चल जाएगा कि ब्राउन लिप्स किसके होते हैं, तो आप कोई लाइटर पिंक शेड पे जा सकते हो। इस तरीके से बस एक हल्का सा डॉट लगाना है और फिंगर टिप से अच्छे से ब्लेंड कर लेना। ना ज़्यादा कलर नहीं आया है कोई बात नहीं, दोबारा कर सकते हैं, बट अगर एक ही बारी में ज़्यादा लगा लिया तो उसमें थोड़ी सी गड़बड़ हो जाएगी। अगेन मैं दोबारा लगा रही हूँ यहाँ ना। ये चीज़ मैं यूजुअली भी करती हूँ क्योंकि मुझे ज़्यादा हैवी लिपस्टिक दिखानी पसंद नहीं है, तो इसलिए मैं हल्की सी लिपस्टिक लगाती हूँ और उसको ऐसे ब्लेंड कर लेती हूँ। एंड I hope आपको ये मेकअप फॉर teenagers अच्छा लगा, इंफॉर्मेटिव लगी वीडियो। अगर आपको कोई भी और लुक चाहिए या कोई भी और क्वेश्चन है, डाउट्स हैं जो जानने हैं, वो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना, मैं नेक्स्ट टाइम उसकी वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगी। एंड मेक श्योर अपनी सारी फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर कर देना, सो that वो भी School जब जाएं या कॉलेज जाएं या कोई भी फंक्शन में जाएं तो उन्हें पता हो कि उनको किस तरीके से मेकअप करना है। I'll see you next week. Bye.